जब से रमज़ान शुरू हुआ है, हमारे बिल्डिंग में पानी की बहुत तकलीफ़ हो गई है। पानी ना ही किचन में, ना ही वॉशरूम में कहीं पे भी नहीं आ रहा है। खाना पकाने, नहाने और वज़ू बनाने में बहुत तकलीफ़ हो रही है। हमारे पास एक ड्रम रखा हुआ है, जिसमें हमने बहुत सारा भंगार रखा है। तो हमने सोचा कि इसके अंदर हम पानी भर के रख लेते हैं, ताकि हमें नहाने और वज़ू बनाने में आराम हो जाए। तो मैंने ड्रम को खाली कर दिया और मम्मी ने बाहर से पीने के लिए बॉटल वाला पानी मंगाया था तो मैंने बॉटलों को भर के फ्रिज में रख दिया। पापा नमाज़ पढ़ के आ गए और माशाअल्लाह माँ बेटे दोनों साथ में बैठ गए कुरान पढ़ने के लिए। फिर मैं चली गई ट्यूशन और पानी आ गया था तो मम्मी ने ड्रम को अच्छी तरह साफ़ करा और सादिम ने ड्रम में पानी भर दिया और हमारे भाई साहब की शर्ट में लाइट जल रही है। तो पानी बहुत ही कीमती होता है, उसकी अहमियत को समझो और पानी हिसाब से खर्च किया करो। Thank you, bye.